वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के बजट को लेकर ISH News ने वीडियो जारी किए थे। वीडियो पर एक नज़र डालें, विवरण में लिंक देखें, इसे अवश्य देखें। आज मैं अपडेट में रोजगार और नौकरियों को लेकर सीतारमन की घोषणा के बारे में बात करेंगे। इन योजनाओं का नामकरण नहीं किया गया है और पोर्टल अभी बनाया नहीं गया है। फिलहाल हम इन्हें स्कीम एक, दो और तीन कहेंगे। उनका आधिकारिक नाम बाद में रखा जाएगा। अब मैं पहले से शुरू करूंगा। योजना एक, ये सभी क्षेत्रों में पहली बार काम करने वाले कर्मचारियों के लिए है। एक बार कर्मचारियों को काम पर रखने के बाद उन्हें वेतन दिया जाता है और EPFO खाते के माध्यम से भविष्य निधि दी जाती है। अब सभी पहली बार काम करने वाले कर्मचारियों को केंद्र सरकार एक महीने का और पंद्रह हजार तक का वेतन देगी। उदाहरण के लिए, यदि किसी का वेतन दस हजार रुपये है तो उन्हें दस हजार रुपये का भुगतान किया जाएगा। अगर ये आठ हजार है तो आठ हजार रुपये का भुगतान किया जाएगा। सरकार केवल पंद्रह हजार रुपये तक का ही भुगतान करेगी, उससे अधिक नहीं। ये रकम कर्मचारियों के खाते में तीन किश्तों में ट्रांसफर की जाएगी। अगर उनकी सैलरी छः हजार रुपये है तो उन्हें दो दो हजार रुपये की तीन किश्तें मिलेंगी। अगर ये पंद्रह हजार रुपये है तो उन्हें पाँच हजार रुपये की तीन किश्तें मिलेंगी। कर्मचारी पर निर्भर करता है। इस योजना का अभी नामकरण नहीं किया गया है। बताया जा रहा है कि ये योजना सभी सेक्टरों पर लागू होगी। इस पर अपडेट होंगे। योजना दो, ये केवल विनिर्माण क्षेत्र पर लागू होती है। इसे रोजगार के अवसरों को बढ़ाने और पहली बार काम करने वाले कर्मचारियों को बढ़ावा देने के लिए डिजाइन किया गया है। केंद्र सरकार कर्मचारी और नियोक्ता दोनों को उनके EPFO योगदान के अनुपात को प्रोत्साहन प्रदान करेगी।
ये केवल रोजगार के पहले चार वर्षों में और केवल विनिर्माण क्षेत्र के लिए ही है। योजना तीन, नियोक्ता द्वारा नियुक्त प्रत्येक अतिरिक्त कर्मचारी के लिए सरकार उनका समर्थन करेगी। सरकार नियोक्ताओं को EPFO खाते में दो साल तक प्रति माह तीन हजार तक की प्रतिप्रवृत्ति करेगी। ये प्रतिपूर्ति एक लाख रुपए तक वेतन वाले कर्मचारियों के लिए है और इससे अधिक नहीं। ये समर्थन का एक अच्छा रूप है। ये सरकार की इंटर्नशिप योजना है। सरकार ने भारत के शीर्ष 500 कंपनियों के साथ समझौते किए हैं। इंटर्नशिप के लिए 21 से 24 साल के युवा आवेदन कर सकते हैं। ये उन व्यक्तियों के लिए है जिन्होंने अपनी शिक्षा पूरी कर ली है लेकिन उनके पास नौकरी नहीं है। ऐसे युवा इंटर्नशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद कंपनियां अपने हिसाब से चयन करेंगी। इंटर्न को हर महीने पाँच हजार रुपये मिलेंगे। सालाना उन्हें साठ हजार रुपये मिलेंगे। साठ हजार में से चौवन हजार रुपये सरकार वहन करेगी, छह हजार रुपये कंपनी देगी। साथ ही सरकार छह हजार रुपये देगी। कुल मिलाकर इंटर्न को छियासठ हजार रुपये मिलेंगे। आवेदन ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से किया जा सकता है, लेकिन ये अभी तक तैयार नहीं है। एक बार यह तैयार हो जाए तो लोग आवेदन कर सकते हैं और कंपनियां वहां से भर्ती करेंगी। कितना लाभदायक है। उन्होंने कार्यबल में अधिक महिलाओं को शामिल करने और भविष्य के रोजगार के लिए युवाओं के कौशल को प्रशिक्षित करने और बढ़ाने के लिए योजनाएं बनाई है।